हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel Indian cooking secret में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी के टेस्टी पकौड़े। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने एक लौकी ले लिया है, इसको हमने अच्छे से छील लिया है। छीलने के बाद हम इसको दो टुकड़ों में डिवाइड कर लिए हैं और अच्छे से इसको हम धुल लेंगे। धुलने के बाद इसे हम गोल गोल शेप में कट कर लेंगे। शेप में, शेप को थोड़ा सा मोटा ही रखना है फ्रेंड्स, बहुत ही पतला या बारीक नहीं रखना है, नहीं तो पकौड़े अच्छे नहीं लगेंगे खाने में। तो यहाँ पे हम कट कर रहे हैं, आप देख सकते हो। फाइनली यहाँ पे हमने लौकी को कट कर लिया है। अब हम दूसरी साइड बेटर को तैयार कर लेंगे। बेटर को तैयार करने के लिए हमको सबसे पहले लेना है बेसन, चार से पाँच बड़े चम्मच। तो यहाँ पे हमने बेसन ले लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वादानुसार, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब। यहाँ पे हमने जीरे को ऐड कर दिया है।
जीरा,
अब हम इसमें ऐड किए हैं गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला।
पानी ऐड करने के बाद बेटर को हमको थोड़ा सा
थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे।
मोटा ही बनाना है, बहुत पतला नहीं बनाना है फ्रेंड्स।
इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स।
लगातार हम इसको चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे।
बहुत पतला हमको इसकी थिकनेस नहीं रखना है फ्रेंड, थोड़ा मोटा ही रहेगा।
थोड़ा सा पानी अभी हम और ऐड करेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा है।
थोड़ा सा पानी अभी हम और ऐड करेंगे, इसे हम लगातार चलाते रहेंगे।
तो यहाँ यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। फाइनली यहाँ पे बेटर बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। अब हम इसमें कटे हुए लौकियों का अच्छे से डिप करेंगे। डिप करने के बाद इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, जब तक कि अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। दूसरी साइड हम तेल भी गरम कर लिए हैं। अब हम इसमें सारे पकौड़ों को ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लेना है। पकौड़ों को हम ऐड कर रहे हैं। पकौड़े मेरे फ्राई हो रहे हैं, आप देख सकते हो। इसे अगर आप दाल चावल के साथ खाओगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। इसे आप चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो, सॉस के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी पकौड़े बनके तैयार होते हैं। अब ये अच्छे से पक रहा है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स।
दोनों तरफ़ से हम इसको पलट पलट के फ्राई कर लेंगे ताकि अच्छे से पक जाए। अब ये गोल्डन हो गया है, इसे हम हम निकाल लेंगे, खाने के लिए सर्व कर देंगे। ऐसे ही हम सारे पकौड़ों को तैयार कर लेंगे बना के। अब हम इसे निकाल रहे हैं। यहाँ पे हमने खाने के लिए सर्व कर दिया फ्रेंड्स। यहाँ पे हम ग्रीन वाली चटनी के साथ सर्व किए हैं, आप देख सकते हो। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि कैसा बना हुआ है। Thank you all.